नमस्कार स्वागत है आपका समाचार एक्स्प्रेस में और मैं आपके साथ विदिशा शांडेले लब जिहाद और डेमेज टू पॉब्लिक एंड प्राइबेट प्रॉपर्टी बिल को आगामी बजट सत्र में शामिल किया जाएगा आपको बता दे कि आज हरियाना के ग्रह मंत्री अनिल विज चंडीगड में पत्रकारों से रूबरू हुए इस दोरान विज ने ये जानकारी दी है विज ने कहा कि उनके विभाग की तरफ से दो बिल सरकार को भेज दिये गए है इसमें एक बिल लब जिहाद को लेकर है और एक अन्यबिल डेमेज टू पब्लिक एंड प्राइवेट प्रॉपर्टी को लेकर है अनील विज ने बताया कि आगामी बजट सत्र में इन दोनों विलों को पास करवाने की कोशिश की जाएगी अनील विज ने डीजीपी की नियुक्ति को लेकर केंद्रो और राज्य सरकार के पत्र को लेकर पूछे गए प्रश्न का उत्तर देते वे कहा कि दो साल के लिए उन्हें भेजा गया था और समय पूरा हो चुका है ऐसे में नई डीजीपी की नियुक्ति की प्रक्रिया शुरू करना जरूरी है बताते चले कि हर्याना के आगामी बजट सत्र में सरकार कानून लेकर आ रही है जिसके तहए तब पब्लिक प्रोपर्टी को नुकसान पहुचाने वालों से वसूली की जाएगी इसमें ट्रिब्यूनल बनाने की रिकमेंडेशन है बिल के अनुसार ट्रिब्यूनल नियम तै करेगा वही हर्याना के ग्रह मंत्रिया निकलविच ने बताया कि सजा और जुर्माने का प्रावधान भी रखा गया है दो बिल एक डेमेज टू पब्लिक और प्रावेट प्रोपर्टी बिल और दूसरा लब जिहाद पर बिल दोनों हमने अप्रूव करके भीज़ दिये और इस बज़र सत्र में पेश करके उनको पास करवाने की कोशिश की जाए है नहीं नहीं वो सारी डिपार्टमेंट तो डिपार्टमेंट त्यारी हो रही है उसमें ऐसा कुछ इन्जाब जाए है देखिये अभी उसमें सजागार परबदान भी है जरुमाने का परबदान भी प्रॉपर्टी लास में उसमें हमने ट्रिबियूनल बनाने के लिए कहा है और ट्रिबियूनल असेस करेगा और अंडर लैंड रेवन्यू एक्ट वो जो भी उसके लिए दोशी होगा जहां उस धरना परदर्शन को जलूस को जिसने औरोगनाईज किया होगा उससे रिकवर किया जाएगा एक साल के अंदर अंदर इसको फैनिलाइज किया जाएगा नए हमने अपना बनाया ब्रेकिंग निउस रास बसेरा आप के लिए लेकर आए हैं खास मौका वो भी हर्याना सरकार की अफॉर्डेबल हाउसिंग योजना के साथ जिसके तहट आपको मिलेगी 6 लाक रुपे तक की सुविधाओं के रूप में सबसीडी जैसे की फ्री पारकिंग, EDC, IDC फ्री, क्लब चार्जेस फ्री और मेंटिनेंस फ्री और कोई हिडन चार्जेस भी नहीं तो आज ही बिना देर किये अपने सपनों का घर बुख करें